नमस्कार किशान भाई एक बार फिर स्वागते हैं आपके अपने चनल टेक्निकल ने में हरवाई की तरी इस पर भी बहुत अच्छा वीडियो लिख रहे हूं आज हम एक बहुत ही अच्छी गयों की किस्म के बारे में बात करने वाले हैं उससे पहले मैं आपको बतादू कि अबकर मिए पहले बार सुन रहे हैं है sascus करें को सबस्क्राइब कर ले और जो प्राइप लाइक ताकि आने वाले सिव्मी हम चाने बारे में रए जानकरी उसमें खात की खफद भी कम है और पहला बहुत दिख है इस पूरी जानकारी में इस वीडियो में आपको बताऊंगा और साथ में यह भी बताऊंगा कि अगर बीच आप लेना चाहते हैं तो आपको किस तरीके से अविलिवत हो जाए वीडियो अच्छे लगे तो लाइक किस की खासेट यह कि इसमें यूरिया खार जो आप 10 हो सब्सक्तम लगता कि इसकी कि बाल की में शब्सके ज्यादा होती है और पेदावार में शब्सक में और वेकल कि राएप रहिए हुआ उख यह था Лoss Itave Does Your dope mother बातानगा किसो नम नाम कितने प्रुट की होती कितना खाद लगता है और यह आप अगर फीज लेना चाहते हैं तो आपको कैसे उपलब्ट हो जाएगा इसकी जान कर दूंगा सबसे पहले मैं बता देता हूं इस किस्म का नाम है भी भीम यह 306, इस्किस्म का नाम भीम 306 है इसकी हीट लगवक 6 पिट की सम्तिंग होती है यह लंबाई में धेक्नी Caesar आफकी जह उसके वरावर लमबा होता है और इसकी खासित यह है कि ये गिरता नहीं है यह कितना ही लंबह हो कैसे ही किसी इरिया में आप इसकी के इति कर सकते हैं ये गिरेगा नहीं और इसमें लगवाइफ पैदावार इसकी 25-30 21 कंडल प्रती एकड़ के शाब से होती है और इसमें खास जो लगता है। जैसे डिये पी और गयों के लिए आप डिये भी करिप ज्यादा यूज़ करते हो लेकिन इसमें डिये कि महतरा 10-15 प्रती tackle 10-15 kg प्रती एकड़ के आप आप इस में डाल सकते हो और इसके बाद यूरिया भी नहीं बहुत कम लगता यूरिया भी 25 किजी परती एकड़ के साब माई की फ़स्लों में बहुत ज्यादा लगता है और ये उन्यत का को इसकी खेली काफ इजी होती है पानी भी समय कम लगता है और साथ में यह कि इसकी लंबा ही बहुत ज्यादा है गिरता बिलकुल नहीं है अगर यह बिच जतना लंबा होता है इसकी बाल उतनी ही लंबी होती अगर आप स्पीच को लेना चाहते हैं तो मैं आपको एड्रिस बता देता हूं महां से संपर्ण कर सकते हैं नमर बता देता हूं वह से आप ये बीच बुला सकते हैं अगर आप इस पीच लेना चाहते हैं तो मैं ऑपिस का यड्रेस बता देता हूं और अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो इसका मुबाइल नम्मर में बता देता हूं इसके लावा हिंदी मैं भी एक बार में आपको रिपीट कर देता हूं कि नो आट एक दो एक दो एक दो डबल साथ तो इस तरीके से आप यह संपर कर सकते हैं और इस बीच को प्लक्त करा सकते हैं काफी फायदेबन होगा वीडियो कैंसे लगा कमेंज जरू करें थैंक्यू सो मज़ किसान भाई हो